हेलो फ्रेंड, तो आज मैं लेकर आ गया हूँ मात्रक, जिसमें मैं सभी के बारे में डिस्कस करने जाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक तरफ भौतिक राशि है, एक तरफ है एस आई के मूल मात्रक और एक तरफ है संकेत। तो पहला क्वेश्चन है लंबाई। लंबाई का एस आई मात्रक क्या है? तो लंबाई का एस आई मात्रक होता है मीटर और इसका संकेत होता है एम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है द्रव्यमान। द्रव्यमान का एस आई मात्रक होता है किलोग्राम और इसका संकेतिक भाषा होता है केजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है समय। समय को किसमें मा, किसमें मापा जाता है? तो सेकेंड में इसका एस आई मात्रक हो जाता है और संकेतिक भाषा में हम एस कहेंगे। ताप। ताप का एस आई मात्रक है केल्विन। ताप का एस आई मात्रक केल्विन, इसे हम के से सूचित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्युत धारा। विद्युत धारा को हम किसमें नापेंगे? एम्पियर में। इसका एस आई मात्रक भी एम्पियर है और इसे एम ए से सूचित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ज्योति तीव्रता। ज्योति तीव्रता का एस आई मात्रक कैंडेला होता है, इसे हम सी डी के रूप में भी मानेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है पदार्थ का परिमाण। पदार्थ का परिमाण हम किसमें नापेंगे दोस्तों? तो मोल में। किसमें? मोल में, और इसका संकेतिक भाषा भी है मोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समतल कोण का एस आई मात्रक क्या है? तो रेडियन। समतल कोण का एस आई मात्रक क्या है? रेडियन। क्या है दोस्तों? रेडियन, जिसे हम आर ए डी रेड भी से भी सूचित किया जाता है। इंग्लिश नाम इसका संकेतिक भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है घन कोण, जिसे हम सॉलिड एंगल भी कहा जाता है, उसका एस आई मात्रक है स्टेरेडियन। क्या है दोस्तों? स्टेरेडियन। घन कोण का स्टेरेडियन, जिसे एस आर से सूचित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ताप। ताप का एस आई मात्रक जो पुराने मात्रक है उनका संकेत है डिग्री सेंटीग्रेड में, लेकिन जो ताप का न्यू आ गया वो है डिग्री सेल्सियस में। अब क्या बोलेंगे ताप का एस आई मात्रक? डिग्री सेल्सियस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आवृत्ति। आवृत्ति का एस आई मात्रक जो है वह कंपन प्रति सेकेंड, जिसे हम हर्ट्ज भी न्यू नाम से अब जानेंगे। तो इसका न्यू नाम आवृत्ति का क्या हो जाता है? हर्ट्ज, और पुराना नाम कंपन प्रति सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ज्योति तीव्रता का एस आई मात्रक क्या है? कैंडेला, और नया नाम भी है कैंडेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बहुत लंबी दूरी को मापने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे? प्रकाश वर्ष का प्रयोग किया जाता है। खास प्रकाश वर्ष किसकी मात्रक है? दूरी की मात्रक है। तो एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है? तो एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नाइन पॉइंट फोर सिक्स गुना दस पर पावर पंद्रह मीटर होता है। दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? पारसेक। दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है दोस्तों? पारसेक। और एक पारसेक बराबर कितना होता है?
एक पर तीन दशमलव दो सिक्स प्रकाश वर्ष होता है, बराबर तीन दशमलव जीरो आठ दस पर पावर सोलह मीटर भी इसे बोल सकते हैं। बल्कि जो सीजीएस मात्रक होता है, बल्कि जो सीजीएस मात्रक है वह क्या है? डायन है। क्या है दोस्तों? बल्कि सीजीएस मात्रक जो है वो है डायन, और इसका एसआई पद्धति में मात्रक होता है न्यूटन। और एक न्यूटन बराबर कितना डायन होता है? दस पर पावर फाइव डायन। एक न्यूटन बराबर दस पर पावर पाँच डायन, ये जरूर याद रखिएगा, ग्रुप डी में बार बार पूछे जाते हैं। कार्य की सीजीएस पद्धति में मात्रक अर्ग है एवं एसआई पद्धति में मात्रक क्या होता है? जूल होता है। ये हमेशा याद रखिएगा कि कार्य का जो सीजीएस पद्धति में मात्रक होता है वो क्या होता है? अर्ग होता है, और जो एसआई पद्धति में होता है वह जूल होता है। और एक जूल बराबर कितना होता है दोस्तों? तो एक जूल बराबर होता है दस पर पावर सात अर्ग। क्या होता है? दस पर पावर सात अर्ग होता है इसमें एक जूल बराबर। तो ये वीडियो यहीं पर हम समाप्त करते हैं दोस्तों, और इसी तरह से और हम न्यू वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।